राजस्तान में बिजेपी सरकार ने आते ही दो बड़े मास्रस्टो खेले हैं पहला एर सीपी और दूसरा किसानों को मिलने वाला सालाना भट्ता जो की सीधा 6,000 से 8,000 कर दिया गया है तो क्या ये किरोडी लाल के पद को और भी उचा करतेंगे या फिर देखने वाली बात है आपको क्या लगता है कि किरोडी लाल मीना जो है इतने लोग प्रिया नेता है जो की हमेशा जनता के लिए काम करते दिखते हैं और जनता इमें काफी लोग प्रिया है तो एर सीपी के आने के बाद या फिर सालाना भट्ता जो की 6,000 से सीधा 8,000 कर दिया गया है तो उससे कि जिसको लेकर किरोडी लाल जी ने और तमाम जो पूरवी राजस्थान है उसके लोगों ने अंदोलन छेड़ रखा था उसके लिए बढ़ चड़कर जिस तरह से भारती जनता पारटी को समर्थन मिला है पूरवी राजस्थान से उससे निस्षित रूप से किरोडी लाल जी जो यहां पर जो अपने कई मुद्दे उठाये रीट का मुद्दा उठाया और कई जो जनान दोलन किये उससे किरोडी लाल जी का कत्तो खेर आप जानते हैं कि बहुत ही बड़े लीडर के रूम में है लेकिन देश के इससी प्रदान मंत्री जी को भी धन्यवाद देना चा और जो आपने सम्मान दी की बात की तो निश्यत रूप से किसान युवा और जो नारी बंदन जो महिला सकती है इसके लिए भी नरेंद्र बोदी जी ने जो जिस तरह से आगे बढ़कर उनके वाविस्ति की चिंता की है उनका भी बहुत-बहुत आवार है और निश्यत से जो किसान है और क्रशी का जो हो रहा है कि इसे क्या मतलब फाइदे मिलेंगे किसानों को कि मैं सबसे पहले माननिय प्रजाद मंद्री मोधी जी को भी दंड़वा दूंगा और किरोडी लाल जी मिना कई कारेकरों में में बचल किस्या लिया है इनोंने मुद्दे भी उठ किसानों के लिए क्या है तो सबी लोगों के लिए किसानों के लिए इनके से चाहिए तो पुरा परिवार उसे लाबानित होता है तो यह राजतान जो चेतर है दौसा है जैपुरा आसपास की जितने चेतर है और कई बांद इसे बरेंगे और सबी को फायदा होगा यह बहु होगा इसके लिए हम सभी पार्टी का रहे हो पार्टी को प्रदान मंत्री मोदी जी को मानिय मुख्रमंत्री भगजनलाल जी को सभी को धन्यवाद दिते हैं आप बताईए जे जो दो स्कीम दो अलग-अलग एर सीपी और सालान भट्ता वाली जो चीज है इनसे किरोडी लाल जी के लोग प्रियता पे कितना अशर परिवा वैसे देखा जाए तो किरोडी लाल जी मीना नी बहुत अच्छा काम किया है और हम मुन के लिए बहुत आभार और खास कर तो नरेंदर मोदी जी के आपारी है कि आज उन्होंने यह सब किया और भजनलाल जी को भी हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं जो यह आर सीपी का हुआ है उससे किरोडी लाल जी के पत पर कितना प्रभाव बढ़ीगा एर सीपी का हुआ है तेरा जिल किसानों का तो किसानों को भी इसमें बहुत लाब मिलेगा क्योंकि किसान बिचारे जो इतने परिशान थे इस समय कोंग्रेस के टाइम में ना तो उनको पानी की सुविदाती खेती नहीं कर पा रहे थे इतने करजे में डूब गए थे आप जैसे हमारे अदाजिस्थान में बजलाल जी आये हैं परदान मुखे मंत्री बने हैं बहुत मतला वो मिला और इंकम जो जल का जो समझता हुआ तेरा जिलों को जो जल दिया जाएगा किसानी के लिए उनसे किसानों को बहुत रहत मिलिये और हमारे नरंदर मोदी जी को बहुत धन्यवाद है कि उन्होंने हम पीके मुखे मंत्री उनके साथ मिलके उन्होंने समझता किया उसके लिए उनका भी बहुत धन्यवाद है किस बोलना चाहेंगी हम परदान मंत्री जी को बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं साथ में मुखे मंत्री जी को भी धन्यवाद देना चाहते हैं और इसमें करोड़ चिलाल मेना जी ने बहुत संगर्श किया था आज उनको इस तीज का फाइदा मिल गया देश की जनता को और किशानों को सब को बहुत फाइदा मिल गया है। कि क्वेट लाल जी एक किसान है उनको किशान के बारे में सारी समझञाओं का पता है। जब भी खेती करते हैं तो उसमें सबसे पहले पानी खादवाज सब चाहिए तो पानी बगेर को खेती हो नहीं सकती। तो थैक वन्हों ने पानीपे सबसे पहले जोड़ दिया, कि हमारे इसें साइड में पानी मिले, तो सारे किसानों को आराम मिले, इसलिए उनका तो जितना भी धन्यवास दिया जाया, उतना ईकाभा, वो कई सालों से संगर्स कर रहे थी कि हमें पानी मिले, और दूसरा कि मौहन यादाव जी ने और हमारे बजलाल जी ने मिलके जो दोनों का समझोता है क्योंकि एक स्टेट कुछ कर नहीं सकता दो स्टेट से मिलके जो काम किया इसलिए इतना अच्छा हुआ है कि जितना हमारे मौहन जी का और बजलाल जी का जितना धन्यवाद किया वह अंद्य कुए संगस तो सभी करते हैं पर संगस करने के बाद उसको सफल बनाने के लिए उपर आत होता है तो यह हमारे दोनुं मुख्य मंत्रियों ने कहा तो उनका हम भूत है दिल से सुकर गुजा रहे हैं और करोड़ लाल जी का है बहुत सुकर गुजार रहे क्योंकि यह कदम उठाए किसानों के समझा समझ के और यह समझा सोल होगी तो यह लिए हम सब किसानों के लिए बहुत ही कुछी के बात है और यह जो साला ना भत्ता है किसानों को जो दिया जाता था जो कि 6,000 से सीथा 8,000 कर दिया गया है उस पे क्या आपका गया है किसानों को बीच के लिए खात के लिए जो छोटे किसान होते हैं उनको जरूरत होती है और सबसे बड़ी बात ही है कि किरोडी लाल जी बहुत संगर्ष शील ब्यक्ति है और उन्होंने इतना संगर्ष किया है कि उनका पद वैसे ही बहुत उचा है तो उन्होंने किसानों के लिए जो कुछ किया है वो तो अविस्मार नहीं रहेगा और उसके लिए जैसे जल अभी मैडम ने बोला था कि जल के बिना तो कुछ है नहीं, जीवान ही नहीं जल के बिना लेकिन मैं सबसे जादे धन्यवाद और स्वाभी मान के साथ के एक महला बित्त मंत्री ने जिस तरह से बजट पेश किया है उस बजट में किसानों का बहुत ध्यान रखा गया है और उसके अलावा महलाओ का क्योंकि महला होते हुए जिस तरह ओरतों की जो समस्या है जो आके लोगहां, नौकरी पीशओ्स लोगहां, उनके लिए भी बजट में बहुत कुछ किया है, गरीब लोगों के लिए बजट में बहुत कुछ किया है और मोधी जी का जो एक बिजलन है कि हम hazardals का, हमारी चार जाति है यह महलाओ किसान, युवा और गरीब तो इन चारों को ध्यान में रखे एक फ्रेम बनाके जो हमारी मानिनिया बित्त मंतरी जी ने किया है तो हमारी देश की हर इस तरी गौरवान बित है एक इतनी अच्छी महला और सूज बुजवाली बित्त मंतरी के साथ केंद्र सरकार में जो बजट प्रस्तुत हुआ है उसके ना रॉंक्ते खड़े हो रहे हैं मेरे अभीवी देख के हम सच मुझ कहां से कहां पहुच गए और जहां जिस तरह हमको बार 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 बहुत पीछे छोड़ा जाता था ब्यंग किये जाते थे इस तरियां मतलब दो नंबर पर हैं तो वो सब चीजे उसको पलड़ दिया है और जो भारत जो शक्ती बंदन हमारा वो प्रधान मत्री जीन है तो शक्ती बंदन का मतलब क्या है शक्ती यानि पूरी सृष्टी शक्ती का ही प्रारूप है इस तरी का ही प्रारूप है इस शक्ती तो शक्ती का बंदन मतलब पुरुष के दौरा पुरुष कोन है इश्व मैं तो बहुत मैं क्या हमारे देश का हर समझदार व्यक्ति उनके लिए नमन करता भी नंदन करता है शतायू की कामना करता है इश्वर हमारे प्रधानमंत्री को सौ साल दे और हमारा देश बिक्सित हो जाए धन्यवाद देख सकते हैं कि कैसे ERCP और किसानों के लिए सालाना भत्ता जो की बढ़ाया गया 6,000 से 8,000 कर दिया गया है उससे सभी खुश है ये देख कर कि किसानों की हित में काम किया जा रहा है धन्यवाद देखते रहे राजसान समवाद मैं देवीका और आप कैमरा परसन शेतन के साथ अब आपको मिल सकती हैं लाइफ चैनल में काम करते वे पत्रह कारिता की डिगरी UGC Approved University से मिलने वाली इस डिगरी के साथ आपको मिलेगा लाइफ चैनल पर रिपोर्टिंग, आंक्रिंग और प्रडेक्शन में काम करने का मौखा काम करने के साथ सीखना और 70% practical और 30% story के pattern से सिखाते हुए आपको इस पूरा पोर करवाया जाएगा यही नहीं यहाँ आपको इंडिस्ट्री के हिसाब से train करने के लिए आज तक cnews और कई चैनलों में काम करने वाले लोग lectures देंगे साथ ही permanent faculties भी इन चैनल्स और अख़वारों में लंबा experience ले चुके लोग भी होंगे इसके साथ ही टीवी, newspaper जैसे traditional media की live practical training के अलावा आपको यहाँ पर digital media और digital marketing भी industry needs के हिसाब से सिखाई जाएगी तो केवल रटना लिखना नहीं बलकि इंडस्ट्री जैसा talent चाहती है उसकी practical education के साथ कीजे mass communications और journalist या multi-media and animation की b-walk degree और placement assistance से लेकर traditional और digital media की सारी industry training with internship आपको मिलेगी Michigan Institute of Media Studies में